नमस्कार किसान भाईयों मैं मनोज फिर से हाजिर हूँ आपकी अपने चैनल अगरी हो मामी किसान भाईयों आज हम बात करेंगे गेहु की एक उन्नत सिल्व वराइटी के बारे में इसी उन्नत सिल्व वराइटी के बारे में संपूर जनकारी देने वाला हूँ किस्म का नाम क्या है पकने की अवधी कितनी है बीजदर क्या है कौन कौन से रोग लगते हैं और कौन कौन से राज्यों में आप इसकी बुवाई कर सकते हैं साथी साथ पौंधों की उचाई कितनी होती है और उत्पादन क्या रहेगा कितनी सी चाई की आव सकता पड़ती है बुआई का सही समय क्या है एटू जेट कमफलीट जनकारी देने वाला हूं वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखें जिससर की आपको एक सही अच्छी जनका यदि इस किस्म को पकने की अवधी की बात करें तो किसान भाईयों लगभग 115-125 दिन के अंदर यह किस्म पक कर तयार हो जाती है बीजडर की बात करें तो किसान भाईयों 40 किलोगराम प्रती एकड के हिसाब से यदि इस किस्म को चुनाव करते हैं तो बहुत ही संदार काफी ज्यादा सहंसील है और रोग किसान भाईयों इस किस्म के अंदर काफी कम देखने को मिलते हैं तो इस किस्म का नाम है किसान भाईयों करणवंदना DBW 187 इस किस्म का चुनाव करके सालों से किसान भंपर पैदवार ले रहे हैं अब बात करते हैं कौन-कौन से राज्यों में हम इसकी भुवाई कर सकते हैं अंजाब, हरियाना, उत्तरप्रदेश, गुजरात, बिहार, असम, पच्छिम बंगाल आधी राज्यों में कर सकते हैं पौंधों की उचाई की बात करें तो इसके पौंधों की उचाई लग 100 सेंटीमीटर के आजपास किसान भाईयों देखने को मिल जाएगी यग यह कम लंबाई होने के कारण नीचे नहीं गिरते हैं किसान भाईयों उत्पादन की बात करें तो इस किसम से किसान भाईयों 28 से लेकर 30 कुंटल प्रती एकर तक उत्पादन असानी के साथ देखने को मिल जाता है यदि आप समय रहते फंगिस साइड और किटनाचक का उपयोग कर लेते हैं तो और अपनी फसल को फंगस और किटों से बचा कर चलते हैं तो आपकी फसल बहुत ही अच्छा पैदवार निकाल कर दे सकती है किसान भाईयों बात कर लेते हैं सिचाई की तो सिचाई की आउसकता इस किस्म को तीन से चार सिचाई की आउसकता इस किस्म को परती है तो किसान भाईयों तीन सिचाई इस किस्म की आप कर देते हैं तो तीन सिचाईयों में आपको बहुत ही अच्छी पैदवार यह दे सकत अच्छा उत्पादन दे सकती है तो किसान भाइयों जनकारी अच्छी लगी हो तो वीडियों को लाइक चैनल को सस्क्राइब करना न भूलें धन्यवाद